जंगल की दुनिया के सबसे खतरनाक और खुनखार जानवों में से एक है तेन वा जो अपने शिकार करने की टेकनीक और पेड़ पर चड़ने जैसे लाजवाब हुनर के कारण पूरी दुनिया में मश्हूर है इस बायानक जानवर की नजर एक बार शिकार पर पढ़ जाये तो इसका बचना बेहत मुश्किल हो जाता है यहां तक के पंदर जैसे तेज और फुतिले जानवर भी इसके वार के आगे टिक नहीं पाते ऐसे में इस गायल शिकारी को दूसरे जिवों से लड़ते हुए देखना काफी दिल्चस्प होगा तो आएए देखते हैं सेंद्वे के दिल दहला देने वाले हमले जिन्हें देखकर आपके रूंटे खड़े हो जाएंगे इस खूनकार और फकरनाक जानवर के किस्से जंगल के सासाथ घर में गुसकर शिकार करने के लिए भी काफी मशूर है जैसा कि इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि ये पालतू कुटा बहुत आराम से सो रहा था के तब ही शिकार को ढूंटे हुए तेंद्वा यहां आ पहुचा और कुट्टे के बास आगर खड़ा हो गया हाला के कुस्तों की नीन जरा सियाहट पर खुल जाती है लेकिन यहां इस विचारे को पता तक नहीं कि इसके सर पर मौत खड़ी हुई है थोड़ी देर बात तेंद्वा बड़ी शांती और चालाकी के साथ कुट्टे की गरदन पर जान लेवा हमला कर देता है और इसे पूरी तरह से जकड लेता है कुट्टे के बास चिलाने की इलावा कोई रास्ता नहीं होता और इसकी आवाज सुनकर कुछ लोग घर से बाही राते हैं लेकिन ये तेंद्वा काफी होश्यार था उनकी आने से पहले ही ये इस कुते की गर्दन दबोच कर इसे खैंच कर ले जाता है और जब तक लोग घर से बाहि निकल कराते हैं तब तक काफी तेर हो चुकी होती है एक तेंडवे के सामने आना भी जान लेवा साबित हो सकता है और यही गलती यहाँ इस जंगली बिली से हो गई इदर यह तेंडवा अराम से चल रहा था कि अचानक उसे अपने पैरों के पास एक जंगली बिली नजर आई और वो इसे दबोशने के लिए उस पर तूट पड़ता है लेकिन खत्रे को सामने देखते ही बिली पूरी जान लगागर तेजी से भागने लगती है पर तेंडवा अपने नोकेले जबरों की मदद से बिली को अपना शिकार बना लेता है इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि टहरते हुए इस तेंडवा की नजर जैकल पर पड़ती है और वो वही अलर्ट हो जाता है ताके जैकल उसकी जरा सीबी हरकत से उसे देख ना ले तेंडवा बेहत सबर के साथ धीरे धीरे आगे बढ़ते हुए एक टिक अपने शिकार को देख रहा है और मौका मिलते ही अचानक से बहुत तेजी से आगे बढ़कर जैकल पर हमला करने के लिए दोड़ पड़ता है और इस से पहले के जैकल कुछ समझ पाता कि क्या हुआ है लेकिन तेंडवा इसकी गर्दन अपने मूं में दबोश लेता है और उसे मौत के घाट उतार देता है इस वीडियो में एक जगली सुवर अपनी जगा से बाहर ही निकले थे कि इनके वैलकम के लिए तेंडवा पहले ही नजर गिड़ाए हुए बैठा था और मौका मिलते ही बिना वकत गवाए अपनी रफतार और पुर्ती के साथ लेपर जोरदार हमला कर देता है और सारे वर्धोग जान बचागर भागने लगते हैं लेकिन इन में से एक वर्धोग इस फून वार जानवर के शिकंजे में फंस जाता है हाला के वो खुद को उसकी पकड से छुडाने की बहुत कोशिश करता है मगर इस वक्त उसके पास चिलाने की लावा और कोई रास्ता नहीं बचता क्यूंके तेंट्वे ने इसे पूरी तरह से जकड कर उसकी गर्दन अपने मूं में दवोश रखी है एक तेंट्वे कप कहां से आकर अचानक से हमला कर दे कुछ पता नहीं चलता नमबर फाइव लैपर वर्टिस मंकी तेंट्वे से हर जानवर ही खौफ खाता है क्यूंके इसके केस में उनके पास बचने का आप्शन ज़रा कम होता है शिकार खुद को बचाने के लिए चाहे जहां भी चला जाये तेंट्वा उसे ढून ही निकालता है इस वीडियो में आपको ऐसा ही कुछ देखने को मिलेगा जहां एक छोटा सा बंदर अपनी जान बचाने के लिए इस पेड़ पर चड़कर बैठा हुआ है तो वही तेंट्वा भी बंदर को अपना शिकार बनाने की ताक में है बंदर दो पेड़ों का फाइदा उठाते हुए तेंट्वे को इधर से उधर घुमा रहा है लेकिन तेंट्वा भी कुछ कम नहीं है उसने एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर बिना डरे एक शानदार चलांग लगाई और एक ही पल में बंदर को मुश्किल में डाल दिया जैसे ही वो दूसरे पेड़ पर जाने की खोशिश करता है तब ही तेंट्वा पूरी फूर्ती के साथ उसका पीछा गटे हुए चलांग लगाकर उसे अपने चंगुल में फंसा लेता है और इसे अपना खाना भना लेता है पेड़ की टेहनियों में अपने शिकार को मौत के घाट उतारने वाला ये तेंट्वा इस वक्त बिलकुल किसी राजा की तरह नलग रहा है जो अभी आस्मान से बातें कर रहा है सच में तेंट्वे की रफ्तार और हुनर का कोई मुकाबला नहीं उड़ते परिंदों का शिकार करना कोई असान काम नहीं लेकिन ये तेंट्वे के लिए इतना भी मुश्किल नहीं है साउट अफरीका के इस पारक में इस बर्ड को देखकर आपकी आँखे खुली की खुली रह जाएंगी यहां ये हॉर्न बिल बर्ड बड़े ही अराम से टहलते हुए शायद अपना खाना ढूंड रही है और इसे इस बात का अंदाजा भी नहीं है कि जाड़ियों में छुपा तेंदों आज उन्हें अपनी खुराग बनाने के बारे में सोच कर बैठा हुआ है इस से पहले कि ये बर्ड कुछ जान पाती अचानक तेंदों बहुत तेजी से इस पर हमला कर देता है और फूर्ती से छलांग लगा कर उड़ती हुई चिडिया को अपने पंजों में दवा लेता है लेकिन किसी तरह चिडिया अपने बचाओ करने के लिए तेंदों के चंगुल से निकल जाती है और बिना वकत गवाए उसकी पहुंच से दूर उड़ जाती है ये अच्छा है कि तेंदों उड़ नहीं सकता वरना ये तेंदों असमान में भी इसका पीछा नहीं छोड़ता वो कहावत तो आपने सुनी ही होगी कि सबर का फल मीठा होता है इस वीडियो में तेंदों इस बात को साबित भी करता है कि कैसे ये दबे पाउं अपने शिकार की जाने बढ़ रहा है लेकिन इस वाइल बीस्ट को तेंदों की हरकत का बिलकुल भी पता नहीं चलता तेंदों पूरे सबर के साथ आगे बढ़ते हुए अपने शिकार के ठीक पीछे आकर बैठ जाता है और इस बोले वाइल बीस्ट को अंदाजा तक नहीं होता कि जान लेवा खत्रा उसके आसपास ही मुझूद है तेंदों काफी देर तक बिना कोई हरकत किये वाइल बीस्ट के पीछे ही बैठा रहता है और शायद वो इसके भागने का इंतजार कर रहा था ताकि शिकार करने में थोड़ा रोमैंस आ सके लेकिन जब ऐसा नहीं हुआ तो तेंदों ने वाइल बीस्ट पर पीछे से चलांग लगा दी और इस पर हमला करते हुए इसकी गर्दन को अपने मुँ में जकर लिया और जल्द ही इसे मार कर अपना शिकार बना लिया अब शायद इस वाइल बीस्ट को सबक मिल गया होगा कि जंगल में हद से ज्यादा अलर्ट रहना बहुत जरूरी है तेंदों के शिकार करने की बेमिसाल टेक्निक शायद पूरे जंगल में किसी के पास नहीं और इस बात का सबूत ये वीडियो है इस वीडियो में ये तेंदों कैसे छुप कर अपने शिकार को बिना पल के जपकाई देख रहा है और वहीं इस टीन बोग को शायद इस बात का अंदाजा हो गया है कि कोई खत्रा इसके आसपास मंड़ा रहा है जिसे ढूमने के लिए वो चारों तरफ देखता भी है लेकिन तेंदों के इस छुपने की कला इतनी कमाल है कि स्टीन बोग को वहां उसकी मुझूदी का पता नहीं चल पाता और वो बहुत अराम से अपना खाना खाने लगता है लेकिन तब ही सही मौका देखते हुए तेंदों पूरी तेजी से स्टीन बोग पर जानलेवा हमला कर देता है और इसी अपने चंगुल में दोबोश लेता है वही स्टीन बोग अपने पैरों से हमला करते हुए उसकी पकड़ से निकलने की कोशिश तो करता है मगर एक तेंद्वे की जकट से निकलना इतना असान काम नहीं और आखरकार स्टीन बो खार मानकर अपना दम तोड़ ही देता है और इस बयानक तेंद्वे का शिकार बन जाता है नमबर नाइन लेपर्ड वर्सिज इंपाला एक तेंद्वे को जंगल का साइलेंट किलर भी कहा जाता है क्योंकि ये जीव छुप करवार करने में इस कदर माहिर है कि बेहत करीब पहुंचाने पर भी शिकार इसकी मुझूदी को भांप तक नहीं पाता अब जैसे कि आप इस वीडियो में भी देख सकते हैं जहां इन इंपाला को अंदाजा तक नहीं होता कि ये खतरनाक जानवर धीरे धीरे इनके पास आ रहा है और आज शायद ये तेंद्वे इनमें से किसी एक को अपना शिकार बनाने की इरादे से आया है और सही मौका देखते हुए वो बिना वकत गवाए अपने शिकार की तरफ तेजी से दौड़ता है वहीं इंपाला का जुन्ट तेंद्वे से बचने के लिए दूसरी तरफ भागने लगता है लेकिन अपनी फूर्ती और फ्लेक्सिबिलिटी की मतल से तेंद्वा इंपाला को पकड़ लेता है और हवा में किसी बास्किट बॉल की तरह उच्छालते हुए उसे दुबोश कर अपना शिकार बना लेता है कहते हैं ना कि जब किस्मत ही खराब हो तो बेहिसाब संगर्ष भी कोई फाइदा नहीं देता तो गाइस ये थे खतरनाक और खूनखार तेंद्वे के कुछ बयानक हमले अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें